COVID-19 के चलते सोलन में पिछले एक महा से जहां बातावरण में प्रदूशन की कमी आई है वहीं बहुत से बदलाओ भी देखने को मिले हैं इसी प्रकार अगर पुलिस की फाइलों में जहांका जाए तो सोलन में क्राइम के मामलों में काफी कमी देखने को मिली है कोरोना वाइरस के संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए लॉकडाउन वाकर फ्यू लगाया गया है जिसकी वजह से लोग अपने घरों में ही कैद है लेकिन इसका एक सुखद पहलू भी सामने आया है इन दिनों अप्राधिक गतिविधियों में काफी रोक लगी है सोलन पुलिस ने वाहन दुरघटना का केवल एक ही मामला दर्ज किया है नशीले पतार्थों की तसकरी के मामले में भी काफी हद तक कमी आई है लड़ाई जगडे, जमीन, जायदात, वो मारपीर जैसे मामले पुलिस की फाइलों तक नहीं पहुंचे है जो की सुखद है लेकिन कोरोना संक्रमन को रोकने के लिए लोगों को घरों में ही रहने की अपील करते-करते ठक चुकी पुलिस के पास जब कोई चारा नहीं बचा तो महामारी रोक थाम अधिनियम के अंतरगत बिना काम के सडकों पर घुमने वालों के विरुद्ध मामले दर्ज किये गए हैं जिनकी संख्या एक महा में 86 की करीब पहुंच चुकी है सोलन के अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक डॉक्टर शिवकुमार शर्मा ने कहा कि पुलिस ने कोरोना महामारी के दौरान भी नशे तसकरों के खिलाफ मोहिम जारी रखी है ऐसे लोगों के विरुद्ध खुफिया तंतर पूरी चौक्सी के साथ तसकरी करने वालों को दबोशने में जुटा है उन्हें कहा कि पुलिस ने मादक पदार्थ अधिनयम के तहत अभी तक के लोगडाउन के दौरान 10 मामले दर्ज किये हैं शराब की तसकरी करते हुए 20 मामले आबकारी अधिनयम के अंतरगत दर्ज किये गए हैं उन्हें कहा कि इसके अलावा अन्य अपराध्य गतिविधियों में काफी कमी आई हैं वहानों की आवजा ही बंद होने से दुरघटनाव में भी कमी दर्ज की गई हैं जब से कर्फ्य लगाया अभी तब एक केस हुआ है जिसमें तीन लोग इंजड हुए थे और इसके अलावा इस दौरान जो ड्रग्स हैं और एक्साइस के के केसिस हैं उनमें थोड़ी इंक्रीज देखी गई हैं ड्रग्स केसिस तो एड़ पार ही हैं अभी तक NDPS के हमारे प चुके हैं मेरी लोगों से गुजारिश है कि जो भी पुलिस और प्रशाशन की डिरेक्शन है उसको आप फॉलो करें ताकि इस कुरोना माहमारी इसे हम पार पा सके हैं अगर कोई व्यक्ति इन इंस्ट्रक्शन को नहीं माननेगा तो उसके खिलाफ कानून के तार करवाई क Bureau Report City Channel Solan